Hello dear student, welcome to MKS physics classes. हम physics में डिस्कस कर रहे थे spherical mirror. Spherical mirror कितने टाइप्स के थे? टू टाइप्स के, कॉनकेव मिरर, कॉन्वेक्स मिरर। और हमने इन मिरर के पार्ट भी देख लिए थे, सपोज जैसे कि pole, centre of curvature, principal axis, focus. आज हम इन्हीं मिरर से किसी भी ऑब्जेक्ट की इमेज बनाएंगे और किसी भी ऑब्जेक्ट की इमेज बनाने के लिए कुछ रूल्स होते हैं, वो आज हम देखते हैं। sign convention देखते हैं। सबसे पहले जो भी ये हमारी क्या है, इंसिडेंट रे है, क्या है, इंसिडेंट रे। तो जो भी चीज़ इसकी डायरेक्शन में मेजर होंगी उसको हम पॉजिटिव लेंगे और इसकी जो अपोजिट होंगी उन्हें क्या लेंगे हम, निगेटिव। ठीक है, हम क्या करेंगे, पोल को ऑरिजिन कंसीडर करेंगे। तो अगर हमारी कोई भी ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर है अपर साइड में, तो वो हमेशा पॉजिटिव होगी, चाहे इमेज हो वो भी पॉजिटिव होगी। अगर इमेज हमारी प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रही है, डाउनवर्ड बन रही है, perpendicular to the principal axis, तो हम उसको क्या लेंगे, निगेटिव। नंबर फर्स्ट पॉइंट है हमारा, all distance are measured from the pole. जितनी भी डिस्टेंस होंगी हम कहाँ से मेजर करेंगे, पोल से। Distance measured in the direction of incident rays are taken as positive, while in the direction opposite in incident ray are taken negative. जो भी मेजरमेंट होगा इंसिडेंट रे के अलोंग होगा, उसकी डायरेक्शन में होगा, उस मेजर को हम पॉजिटिव मेजर करेंगे और इसके जो अपोजिट होगा उसको हम निगेटिव साइन से रिप्रेजेंट करेंगे। Distance above the principal axis are taken positive, अभी बताया, अगर प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर जितनी भी ऑब्जेक्ट है या इमेज बन रही है वो हमेशा क्या होगी, positive, and below the principal axis are taken negative. अब देखिए इमेज बनाने के लिए हमारे पास कुछ रूल्स हैं, उन्हीं रूल्स के थ्रू हमारी क्या बनेगी, इमेज बनेगी। इतना समझ लीजिए। अगर कोई भी मिरर है, चाहे कॉनकेव मिरर हो चाहे कॉन्वेक्स मिरर हो, ये हमारा क्या है, कॉनकेव मिरर है, ये पोल है और ये हमारी क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस, ये सेंटर। ठीक, सबसे पहले देखिए इमेज को फॉर्म करने के लिए मिनिमम टू इंसिडेंट रे और मैक्सिमम इनफाइनाइट इंसिडेंट रे हमें चाहिए होती हैं ऑब्जेक्ट से। तो हम बात करेंगे यहाँ पे टू रेज की। इमेज जो है हमारी टू रेज से भी बन जाएगी। तो हम पहली रेज को क्या करते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लेके आएंगे जो रिफ्लेक्शन के बाद फोकस से पास हो जाएगी। कहाँ से? फोकस से। ठीक, जो सेकंड जो रूल होगा हमारा, सेकंड क्या होगा, अगर ये हमारा कॉनकेव मिरर है और ये इसकी प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक, ये हो गया सेंटर, ये हो गया फोकस। दूसरी रेज को क्या करेंगे हम, सेंटर से पास करेंगे, सेंटर से पास करेंगे तो ये रिफ्लेक्टेड होकर के उसी पाथ से रिटर्न हो जाएगी। तो हमारी ये दो इंसिडेंट रे हैं, तो रिफ्लेक्शन के बाद ये दोनों इंसिडेंट रे जहाँ एक दूसरे को कट करेंगी वही हमारी क्या होगी, इमेज। थर्ड हम इसमें यूज कर सकते हैं, अगर ये हमारा कॉन्वेक्स मिरर है, सॉरी कॉनकेव, कॉनकेव मिरर है, तो हम क्या कर सकते हैं, अगर ये फोकस है, अगर हम फोकस से रेज को हम पास करेंगे तो रिफ्लेक्शन के बाद ये क्या होगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी हमारी, क्या होगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। अब हम देखते हैं image formed by a concave mirror when object is placed at infinity. हमारी ऑब्जेक्ट कहाँ रखी है, इन्फिनिटी पे रखी है, तो ये हमारा क्या है, कॉनकेव मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है और ये आपका क्या है, पोल है। अब देखो इनफाइनाइट पे ऑब्जेक्ट रखी है तो इनफाइनाइट से जो रेज आती हैं वो एक दूसरे के पैरेलल आती हैं। अगर हम फर्स्ट रे को प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट करेंगे मिरर पर तो रिफ्लेक्शन के बाद ये कहाँ से पास हो जाएगी, फोकस से। दूसरी रेज को इसके पैरेलल हम इंसिडेंट करेंगे तो ये भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी, जो रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ से पास हो जाएगी, फोकस से। तो जो इनफाइनाइट में जो ऑब्जेक्ट है उसकी इमेज हमारी कहाँ बन रही है, फोकस पर। तो इमेज के लिए हम क्या देखेंगे, हमारी इमेज कहाँ बनेगी, एट एफ। कैसी बनेगी, रियल बनेगी। और यहाँ पर हम लिख सकते हैं जो इमेज की जो साइज होगा वो पॉइंट साइज होगा, ठीक है। ये कंडीशन आपकी जो वैलिड होती है ये तब भी वैलिड होगी जब इंसिडेंट रे जो है मिरर पर प्रिंसिपल एक्सिस पर या फिर प्रिंसिपल एक्सिस से थीटा एंगल पर हों, ठीक है। तो इनफाइनाइट में जब ऑब्जेक्ट सिचुएटेड होती है तो उसकी image point real at focus. अगर हम मैग्नीफिकेशन की बात करते हैं तो इसका मैग्नीफिकेशन एम होता है less than less than minus one. Thank you dear student.